Sidnaaz fight week में आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, जिसके पार्ट 29 तक मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट है Sidnaaz Fight Week सीरीज़ के नाम से, उसमें आपको सारे ही पार्ट्स मिल जाएंगे और इस वीडियो के एंड पर भी मैं एंड स्क्रीन में प्लेलिस्ट लगा दूंगी, तो वहाँ पर भी जाकर आप सारे ही पार्ट्स देख सकते हैं। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Sidnaaz Fight Week Part 30, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा गाइस। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। पिछली वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर किया कि किस तरह से Shehnaaz अभी Sidharth को इग्नोर कर रही है, वो बात ही नहीं कर रही है Sidharth से और फुल इग्नोर कर रही है। और Sidharth ये चीज़ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि Sidharth को Shehnaaz इग्नोर करे और वो बैठी है उस टीम के साथ जो कि हमेशा ही Sidharth की बुराइयां करते आए हैं। और Shehnaaz को भी तो इसी चीज़ से प्रॉब्लम थी ना कि Sidharth उन लोगों को सपोर्ट करता है, उन लोगों के साथ बैठता है जिसने Shehnaaz को इतना बुरा भला कहा। अब टास्क भी हमने देखा, Sidharth बहुत ज़्यादा हर बात में गुस्से में आ रहा था, उसका अग्रेशन निकल रहा था, हर बात में वो अग्रेसिव हुआ जा रहा था। Shehnaaz से दूरी अब Sidharth को बर्दाश्त नहीं हो रही थी और Shehnaaz का इग्नोर करना तो Sidharth बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। यहाँ पर आसिम Sidharth को जब बहुत कुछ बोल रहा था, उकसा रहा था मैं यूँ कहूँगी, लेकिन Sidharth ने कुछ रिएक्ट ही नहीं किया क्योंकि इस समय Sidharth एक अलग ही जोन में जा चुका था। Sidharth ने टास्क में बहुत रिएक्ट किया, बहुत अग्रेसिव हुआ, बहुत अग्रेशन निकाला, लेकिन अब जब जब आसिम Sidharth को पोक कर रहा है, Sidharth अग्रेसिव नहीं हो रहा, अभी उसका अग्रेशन भी बाहर नहीं आ रहा क्योंकि अब वो एक अलग ही जोन में जा चुका है। उससे ऐसा लग रहा है कि मैं किस तरह से Shehnaaz को मना लूँ, ये जो मुझे इतना ज़्यादा इग्नोर कर रही है, मैं क्या करूँ कि Shehnaaz और मतलब सब कुछ पहले जैसा हो जाए, सब कुछ ठीक हो जाए, क्योंकि Shehnaaz बेड भी चेंज कर चुकी है, जो कि Sidharth बहुत बहुत ज़्यादा अभी इमोशनली हर्ट हो रहा है इन सब चीज़ों से और वो एक अलग ही जोन में वो बहुत ज़्यादा बात करना चाहता है Shehnaaz से, बट वही है कि दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग है और ये मिसअंडरस्टैंडिंग इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है कि इनके बीच में कुछ ठीक अभी हो ही नहीं पा रहा है। कुछ ठीक होने लगता भी है तो एक नई गलतफहमी आ जाती है और चीज़ें वापस से बिगड़ती चली जाती है। तो वही तो है ना कि इतना कुछ चीज़ें बिगड़ने के बावजूद सब कुछ ठीक होगा और वो मोमेंट बहुत जल्द आएगा और बहुत खूबसूरत भी होगा, लेकिन अभी परीक्षा की घड़ियाँ थोड़ी और बाकी है। तो यहाँ पर आसिम Sidharth को पोक करने के लिए फिक्स डिपॉजिट बोलता है, एक बार फिर से बोलता है और ये चीज़ें मकड़ी वाले टास्क में भी आसिम ने बोली फिक्स डिपॉजिट, आज टास्क के दौरान फिर से फिक्स डिपॉजिट बोली और अभी फिर से ये वर्ड आया फिक्स डिपॉजिट और Sidharth इस चीज़ से बहुत ज़्यादा पिंच हो चुका था।
उसे लग रहा था कि यार ये फिक्स्ड डिपॉजिट एक डर्टी वर्ड है। वैसे गाइज मैं आपको बता दूं एग्जैक्टली इसका मीनिंग मुझे भी नहीं पता है, मैंने इस बिग बॉस सीजन 13 में ही ये फिक्स्ड डिपॉजिट वर्ड सुना है, लेकिन जिस तरह से Sidharth बोल रहा था पता पड़ रहा था कि ये एक डर्टी वर्ड है जो कि आसिम बार बार यूज़ कर रहा है। और Sidharth कहते हैं कि वो आरती के लिए यूज़ कर रहा है, Shehnaaz और आसिम बार बार ये वर्ड यूज़ कर रहे हैं और आरती के लिए यूज़ कर रहे हैं। वो Shehnaaz का नाम नहीं लेता कि Shehnaaz के लिए भी आसिम ने यूज़ किया, वो सिर्फ और सिर्फ आरती के लिए बोल रहा है। और Sidharth के मन में यही था कि जिस तरह से आसिम इस तरह की चीज़ें बोल रहा है तो Shehnaaz के दिल में कितनी ज़्यादा गलतफहमी और भी ज़्यादा बढ़ रही होगी। Sidharth को सिर्फ वही टेंशन था और Sidharth कहीं ना कहीं ये चीज़ें क्लियर करना चाहता था, Shehnaaz से भी क्लियर करना चाहता था कि ऐसा कुछ है ही नहीं और आसिम जिस तरह से ये चीज़ें गलत फहमियाँ बढ़ाने की कोशिश कर रहा है तो कहीं Shehnaaz उन बातों में ना आ जाए। Sidharth यहाँ पर Shehnaaz को खोने से डर रहा था। इस बढ़ती हुई गलतफहमी से अब Sidharth को डर लगने लगा था। वो इन सब चीज़ों को अब क्लियर करना चाहता था। तो Sidharth यहाँ पर बाहर बैठता है और आसिम जिम एरिया में होता है और Sidharth उसे जिस तरह से देख रहा होता है ना गाइस, ऐसा लगता है कि अभी जाके Sidharth उसका मुंह तोड़ देगा, क्योंकि Sidharth बहुत ज़्यादा गुस्से में आया हुआ था। और इस बात से कि जो फिक्स डिपॉजिट बार बार यूज़ कर रहा था ना आसिम, उस चीज़ से Sidharth और भी ज़्यादा चिढ़ चुका था, क्योंकि चीज़ें कहीं ना कहीं मैसी होती जा रही थी, ठीक होने की बजाय और भी चीज़ें मतलब धीरे धीरे बिगड़ रही थी और जो Sidharth बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था। तो Sidharth बाहर बैठा होता है और ये सभी लोग भी बाहर होते हैं, पारस, आरती, शेफाली। तो Sidharth कहते हैं कि ये लोग एक शब्द बार बार बोल रहे हैं, फिक्स डिपॉजिट, फिक्स डिपॉजिट, काय का फिक्स डिपॉजिट, कैसा फिक्स डिपॉजिट, मैं सिर्फ 8 से 10 बार मिला हूँ आरती से और ये लोग आरती को मेरा फिक्स डिपॉजिट बोल रहे हैं। तो फिर शेफाली आती है और वो बोलती है कि मैं बताती हूँ, मैं बताती हूँ ये वर्ड कहाँ से आया। रश्मि और अरहान बोलते थे और Shehnaaz और आरती दोनों को बोलते थे कि Sidharth की फिक्स डिपॉजिट है, तो ये सारी बातें मेरे सामने हुई है, ये शेफाली बोलती है। लेकिन Sidharth यहाँ पर Shehnaaz का नाम नहीं लेता, वो सिर्फ आरती को बताता है कि आरती को बोलते हैं फिक्स डिपॉजिट। और आरती यहाँ पे सुनती है और और Sidharth बोलता है कि और मतलब इस लड़की को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, which is very good very good, अगर तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आरती कहती है मुझे इस बात का मतलब नहीं पर, पर, पता कि क्या होता है फिक्स डिपॉजिट, Sidharth मुझे नहीं पता। तो शेफाली बोलती है कि तेरी दोस्त ने ही बोला है ना, रश्मि तेरी दोस्त है और उसी से जाके पूछ क्योंकि उसी ने ये वर्ड यूज़ किया है। तो आरती अब अंदर आती है और यही तो Sidharth चाहता था। Sidharth चाहता था कि Shehnaaz के सामने ये चीज़ें क्लियर हो फिक्स डिपॉजिट वाली, क्योंकि ये बहुत बेकार वर्ड है, अच्छा वर्ड नहीं है, डर्टी वर्ड है। तो Sidharth नहीं चाहता था कि Shehnaaz इस चीज़ को लेकर ओवर थिंक करे या उसके मन में इस बात को लेकर कुछ गलतफहमी और भी ज़्यादा बढ़े। तो Sidharth यहाँ पर एक प्लान के थ्रू कहो या यूँ कहो कि आरती के थ्रू ये सारी चीज़ें क्लियर करवाना चाहता था, क्योंकि वो खुद तो नहीं जा सकता था, क्योंकि अभी बात बंद है Shehnaaz और उसकी, तो कैसे क्लियर हो चीज़ें। तो यहाँ पर Sidharth आरती को कुछ इस तरह की चीज़ें होती है कि आरती खुद ही जाती है और सारी चीज़ें वहाँ पर क्लियर करती है रश्मि के सामने, और Shehnaaz भी वहाँ होती है, तो कहीं ना कहीं Shehnaaz के सामने भी वो सारी चीज़ें क्लियर होती है। अब आरती अंदर आती है और वो रश्मि से पूछती है कि रश्मि, मैं अभी एक ये वर्ड बहुत ज़्यादा सुन रही हूँ, fix deposit, fix deposit. Shefali बोल रही है कि ये वर्ड तुमने और अरहान ने बोला है, मेरे लिए बोला है कि मैं Sidharth की फिक्स डिपॉजिट हूँ, तो इसका आखिर मतलब क्या है कि फिक्स डिपॉजिट। तो यहाँ पर आसिम कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, ये तो एक मतलब गलत वे में मत लो, हम इसका मतलब होता है परमानेंट दोस्त जो कि हमेशा साथ देंगे ही, चाहे गलत हो या सही हो, लेकिन आप उसका साथ दोगे ही, इसलिए ये शब्द बोला है परमानेंट दोस्त। और रश्मि भी बोलती है हाँ ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कोई वर्ड हमने इस वे में यूज़ नहीं किया। तो यहाँ पर आरती कहती है कि ठीक है कल सर आएंगे, मतलब सलमान सर के बारे में बोलती है कि अगला दिन वीकेंड के वार का ही होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड। तो यहाँ पर आरती बोलती है ठीक है तो मैं सर से पूछूंगी, पता चल जाएगा कि किसने बोला और किस वे में बोला। फिर आरती बाहर आती है और पारस, Sidharth और जहाँ यहाँ पर शेफाली जरीवाला और माहिरा बैठे थे, तो उनसे बोलती है कि वो लोग तो बोल रहे हैं कि परमानेंट फ्रेंड, इसका मतलब होता है फिक्स डिपॉजिट का मतलब होता है परमानेंट फ्रेंड। तो यहाँ पर Sidharth बोलता है नो it's dirty word, और पारस भी बोलता है कि हाँ ये अच्छा वर्ड नहीं है, लाइक यूज़ एंड थ्रो, मतलब यूज़ करो और छोड़ दो, इस टाइप से, मतलब डर्टी वर्ड ही बोलेंगे इसको एक लड़की के लिए। तो ये सुनकर आरती और भी ज़्यादा तिल मिला जाती है और उसे लगता है कि अब तो मैं सर से पूछूंगी, सलमान खान सर से पूछूंगी इसकी किसने बोला है, इसका मतलब क्या होता है। और वो अंदर वॉशरूम एरिया में आकर बहुत रोती है, वो बहुत ज़्यादा रोती है। लेकिन यार वो रो रही थी तो एक पल को मैं भी इमोशनल हो गई थी, वो जिस तरह से आहें भर भर के रो रही थी और एक लड़की के लिए इस तरह से वर्ड यूज़ किया, मतलब मुझे अच्छा नहीं लगा। लेकिन ये क्या अगले ही पल मुझे हंसी आ गई। हंसी इस बात पे आई कि ये इतना रो रही है, इतनी आहें भर रही है, इतनी उसको डचके आ रहे वॉमिट टाइप से हो रहा है और वो चाय पी रही है। मतलब ऐसा कौन करता है यार, इतना जब कोई रोता है इंसान खाना पीना छोड़ देता है और इतना बड़ा शब्द सुन के अगर आप इतने हर्ट हो तो भी आपका मन चाय में लगा हुआ है। वो रोते रोते भी चाय पी रही है, चाय मुंह से बाहर आ रही है, लेकिन वो फिर भी चाय पी रही है। तो आरती का मन जो है दुखी है, अभी हर्ट है, अभी उसे बिग बॉस से बात करनी है। वो बार बार बोल रही है बिग बॉस मुझे बुला लो, मुझे बुला लो, मुझे आपसे बात करनी है, मुझे क्लियर करना है। ऐसे में भी मैडम चाय नहीं छोड़ेंगी भाई, चाय नहीं छूट सकती, चाय तो पीना ही है, खाना पीना अपना बिल्कुल लगातार कंटिन्यू चला के ही रखना है भाई। बिग बॉस से बात करने जाना है तो पूरी तरह खा पी के जाना है। उसके बाद बिग बॉस आरती को घर अंदर बुलाते हैं कन्फेशन रूम में और आरती वहाँ पर जाती है, रोती है, बहुत कुछ रो करती है, मतलब रोना गाना इसका होता है। फिर बिग बॉस कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है आरती, लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि गलत वे में बोला गया है तो इन चीज़ों को हम ज़रूर क्लियर करेंगे और आप सवाल पूछ सकती है, अगर आपके मन में इसको लेकर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। उसे समझा बुझाकर आरती को कंसोल करने की कोशिश करते हैं बिग बॉस और आरती फिर बाहर आ जाती है। उसके बाद किचन एरिया का सीन दिखाया जाता है और विशाल आरती से कुछ बात करता है। और ये क्या, मैडम फिर से एनर्जी बूस्टर लेने में लग गई है, च्यवनप्राश खाया जा रहा है। भाई वीकेंड के वार पर अब इन्हें भी तो मुद्दा बनाना है ना, एनर्जी तो चाहिए, एनर्जी खाने पीने से आएगी। अभी बिग बॉस से बात करने से पहले चाय पी रही थी, फिर बिग बॉस से बात की और अब आके च्यवनप्राश खाना है। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, सही है। उसके बाद क्या होता है कि विशाल यहाँ पर एक बात करता है आरती से, वो कहता है कि अभी हम दो ही हैं तो मुझे कुछ बात करनी है। मुझे ऐसा लगता है विशाल इसलिए भी ये चीज़ क्लियर करना चाहता था क्योंकि आरती ने बोल दिया था कि कल वो सलमान खान सर के सामने ये बात उठाएगी, मुद्दा उठाएगी, तब सब पता चल जाएगा कि किसने बोला और किस वे में बोला। तो विशाल को लगता है भाई बिग बॉस ने पहले ही मेरी वाट लगा रखी है, मुझे बहुत कुछ डांट पड़ चुकी है, अब ज़्यादा डांट ना पड़े, इस इससे तो बेहतर है कि मैं खुद ही कुछ कन्फेस कर लूँ। तो यहाँ पर विशाल बोलता है कि आरती ये वर्ड मैंने बोला है, लेकिन मैंने पॉजिटिव वे में बोला था क्योंकि आप हमेशा Sidharth का साथ देती हो, इसलिए मैंने ये शब्द बोल दिया था फिक्स डिपॉजिट। और मैंने Shehnaaz को भी बोला था, आरती और Shehnaaz दोनों Sidharth की फिक्स डिपॉजिट है, but not in a bad way, in a good way, always in a good way, मतलब मैंने सही वे में बोला था, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पर Shehnaaz कहती है कि यार मेरा तो तुम नाम ही मत लिया करो, क्योंकि मैं तो सबके अगेंस्ट जाकर खड़ी हो जाती हूँ, मुझे जो करना होता है वही करती हूँ। तो भाई ये करने का दम भी हर किसी में नहीं होता, जो शेरनी होती है वही ये चीज़ें कर सकती है, और किसी में दम नहीं है। यहाँ पर एक Sidharth में दम है जो पूरा घर अगेंस्ट हो जाए, वो बंदा अकेला खड़ा रह के भी अपनी बातों को प्रूफ कर देगा, वो सही है तो सही को साबित कर देगा। और एक Shehnaaz जो हमेशा उस बंदे के साथ हो जाती है जो अकेला पड़ जाता है, जिसे कॉर्नर करने की कोशिश की जाती है, चाहे वो मधुरिमा हो, चाहे विशाल हो, चाहे शेफाली बग्गा ही क्यों ना हो, हमेशा उनका साथ देती है जिसका साथ कोई नहीं देता। तो इतना दम भी यार हर किसी में नहीं होता, Shehnaaz में ही वो दम है। और Shehnaaz यहाँ पर कहती है कि भाई मैं तो अगेंस्ट खड़ी हो जाती हूँ सबके, मेरे लिए ये वर्ड ही मत यूज़ करना। इतने में किचन एरिया में आता है पारस और वो ये कन्वर्सेशन सुन लेता है। तो ये पारस यहाँ पर कहता है विशाल से कि तू अपने ऊपर क्यों ले रहा है, मत बोल, मत बोल, मत कुछ क्लियर कर, मत बोल, तू अपने ऊपर मत ले ये सब चीज़ें और होने दे। मतलब वो चाहता था कि इस चीज़ का मुद्दा बने। यार कैसे दोस्त हैं ये और कैसी दोस्ती निभाते हैं और कैसी टीमें हैं इनकी।
जो अपने ही नहीं हो सकते ये लोग। तो यहाँ पर अपनों के ही अपने नहीं होते मतलब ये लोग। और यहाँ पर वो पारस को, पारस पूरी तरीके से मना करता है विशाल को कि तू चुप हो जा और तू ये चीज़ मत बोल, और ऐसा बोल के बाहर चला जाता है। लेकिन यहाँ पर विशाल को जो क्लियर करना था वो क्लियर कर चुका था। अब बेडरूम एरिया का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर Sidharth बहुत नम आंखों के साथ लेटा हुआ है। वो बाहर ही देखे जा रहा है, एक टक वो बाहर की तरफ देख रहा है। वो Shehnaaz को देख रहा है कि यार जिस तरह से मैं पेन में हूँ, ये लड़की भी तो पेन में ही है ना, लेकिन किस तरह से ये अपने दुख को, अपने दर्द को अपने चेहरे की मुस्कान के पीछे छुपा लेती है। क्योंकि Sidharth समझ पा रहा था कि जिस तरह से वो खुश नहीं है अभी, Shehnaaz भी खुश हो ही नहीं सकती। दोनों एक दूसरे से दूर रहकर कैसे खुश हो सकते थे। यहाँ पर Sidharth बहुत बहुत ज़्यादा पेन में है और उसकी आंखों में दर्द उतर आया है। और ये शेफाली, मतलब यार अगर Shehnaaz पास में नहीं है तो ये तो चिपकने का बहाना ही ढूंढती रहती है, चिपकती रहती है, इनको अकेला छोड़ती ही नहीं है। अभी बेड पे आने की क्या ज़रूरत है, Sidharth के पास बेड पर आकर बैठ गई है। अब शेफाली यहाँ पर Sidharth को लगातार बोले जा रही है कि शांत हो जा Sidharth, क्यों देख रहा है उसे, मत देख, मत देख, don't do this Siddharth, don't do this, please शांत हो जा। इस तरह से Sidharth को समझाने की कोशिश कर रही है, लेकिन Sidharth फुल्ली इग्नोर करता है यहाँ पर शेफाली को, क्योंकि उसका ध्यान, उसका मन अभी सिर्फ और सिर्फ Shehnaaz के बारे में सोच रहा है। वो गहरी सोच में डूबा हुआ है, वो सिर्फ अपने Shehnaaz के ख्यालों में खोया हुआ है। वो Shehnaaz को अपने पास देखना चाहता है, अपने साथ देखना चाहता है, लेकिन Shehnaaz अभी दूर है और Sidharth को यही बात अंदर ही अंदर खाए जा रही है। अब रात हो जाती है और सब अपने अपने बेड पर होते हैं। Sidharth अलग बेड पर होता है, Shehnaaz अलग बेड पर होते, होती है। तो ये दूरी जो इन दोनों के बीच में आ चुकी है ना, वो कुछ ही पलों की दूरी है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं ना कि इतनी आग लगाने के बाद भी रात को भी इन लोगों को चैन नहीं है यार। यहाँ पे शेफाली और आरती यहाँ पे बात करते हैं Shehnaaz के बारे में और वो कहते हैं कि यार ये कैसी लड़की है, ये कैसे कर सकती है Sidharth के साथ, इसने ऐसा क्यों किया, ये ऐसा कैसे कर सकती है। मतलब यार इन्हें तो बहाना चाहिए और ये Shehnaaz को नेगेटिव दिखाना चाहते हैं कैमरा के सामने, ऑडियंस के सामने। लेकिन ऑडियंस पागल नहीं है, किसी के दिखाने से हम हमें कुछ नहीं दिखेगा। हम समझ पा रहे हैं हमारे Sidnaaz की क्या हालत है और उनके बीच में आग किस तरह से लोग लगा रहे हैं, हम ये भी देख पा रहे हैं। हमें किसी के दिखाने की ज़रूरत नहीं है, किसी से कुछ सुनने की ज़रूरत नहीं है। हमें Sidharth और Shehnaaz के दिल की हालत उनकी आंखों में और उनके चेहरों पर साफ-साफ दिख रही है। रात हो चुकी है, Sidharth और Shehnaaz अलग-अलग सो रहे हैं, लेकिन दोनों के ही आंखों में नींद नहीं है।
दोनों की ही आंखों से मानो नींद उड़ चुकी है और दोनों की ही आंखें खुली हैं और दोनों ही एक दूसरे के बारे में ही तो सोच रहे हैं। यहाँ पर Sidharth मन बना चुका है कि मुझे Shehnaaz से बात करनी है, भले ही झगड़ा ही करना है, लेकिन वो मुझे इग्नोर ना करे, बस मुझे उससे बात करनी है। और अगली सुबह Sidharth Shehnaaz से बात करने के बहाने ही ढूंढता रहेगा और ये सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी गाइस नेक्स्ट वीडियो में। तो ये वीडियो आपको कैसे लगा गाइस comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा और इन मोमेंट्स पर मेरी डिकोडिंग अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच पाएंगी जल्द से जल्द। Thanks for watching guys.